Hello Friends, मेरा नाम Rahul और आपका फिर से अपने YouTube channel target board exam में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में सातवां क्वेश्चन देखेंगे। सिक्स नंबर का जो क्वेश्चन है मैं आप लोग को नहीं बताया क्योंकि वह क्वेश्चन ग्राफीय विधि से हल करने वाला है और मैं ग्राफीय विधि के कई क्वेश्चंस आप लोग को बता चुका हूं। तो जाइए पीछे की वीडियो देखिए और उस क्वेश्चन को अपने से सॉल्व कीजिए। अगर नहीं होता है तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, मैं उसको भी हल कर दूंगा। तो चलिए बिना देर के वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा सातवां क्वेश्चन है, अनुपातों A one by A two comma B one by B two तथा C one by C two की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म संगत हैं या असंगत। तो फ्रेंड्स, इसमें दो वर्ड आ रहे हैं, संगत और असंगत। तो संगत और असंगत क्या होता है मैं आप लोग को पिछले वीडियो में बता दिया हूं। अगर अभी तक आपने पिछले वीडियो को नहीं देखा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और चैप्टर थ्री के पहले वीडियो से देखना स्टार्ट कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैं इस वीडियो में भी, भी आप लोग को बता देता हूं कि संगत और असंगत क्या होता है। तो ध्यान से सुनिए। संगत देखिए क्या होता है। हम जानते हैं कि तीन हल होते हैं। पहला होता है अद्वितीय हल, दूसरा होता है अनेक हल और तीसरा होता है कोई हल नहीं। अद्वितीय हल के लिए अगर ग्राफीय विधि पर हम रेखाएं प्रदर्शित करें तो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती है। अगर अनेक हल होता है तो रेखाएं संपाती होती हैं और कोई हल नहीं होता है तो रेखाएं समांतर होती हैं, ये आप लोग को पता होगा। अब उसी में जब अद्वितीय हल हो और अनेक हल हो तो जो भी होगा उसका आंसर अगर अद्वितीय हल है या अनेक हल है तो वह संगत होगा। अगर कोई हल नहीं है मतलब कि रेखाएं समांतर हो तो वह असंगत होगा। तो आप लोग को समझ में आ गया होगा। अगर इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करें तो हमें जो आंसर प्राप्त हो जिस सूत्र से या अद्वितीय हल से या अनेक हल से या कोई हल नहीं वाले सूत्र से हमें जो आंसर प्राप्त हो, अगर अद्वितीय हल या अनेक हल से प्राप्त हो तो संगत होगा। अगर कोई हल मतलब जो कोई हल नहीं वाला सूत्र होता है अगर उससे प्राप्त हो तो वह असंगत होगा। ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सातवें क्वेश्चन में चार प्रश्न दिए हुए हैं, तो हम बारी बारी से सभी को सॉल्व करेंगे। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन जो है, पहला क्वेश्चन दिया है three x plus two y बराबर फाइव। पहला क्वेश्चन हमारा दिया है three x plus two y बराबर फाइव और दूसरा जो समीकरण है वह है two x minus three y बराबर सेवन, यही दिया है। और मैं आप लोग को बता दिया हूं कि रैखिक समीकरण का जो व्यापक रूप होता है वह कहता है कि a x plus b y plus c equal to शून्य होता है। तो यहाँ पर क्या ये इस तरह का दिख रहा है? तो नहीं दोस्तों, ये इस तरह का नहीं दिख रहा है, तो हमें इस तरह का बनाना पड़ेगा। तो हम लिख सकते हैं इसको three x plus two y, तो इधर आएगा पाँच इधर आएगा तो माइनस हो जाएगा, माइनस फाइव इक्वल टू शून्य, यही होगा। फिर नीचे वाला two x minus three y और ये सेवन इधर आएगा तो माइनस सेवन इक्वल टू शून्य। तो अब हम प्राप्त कर चुके हैं। तो चलिए हम पहले ए वन, बी वन और सी वन और A two, B two, C two का अनुपात ज्ञात कर लेते हैं। अतः अनुपात, अतः अनुपात, तो ए वन, इसमें हम पहले देख लेते हैं कि ए वन, बी वन और सी वन और A two, B two, C two क्या है। तो ए वन क्या दिया है, वो दिया है थ्री, बी वन क्या दिया है, वो दिया है टू, सी वन क्या दिया है, वो दिया है माइनस का पाँच, यही दिया है। देख लीजिए पहले समीकरण से हम ए वन, बी वन और सी वन प्राप्त करते हैं और दूसरे से देख लेते हैं। तो ए टू क्या दिया है, वो दिया है दो, बी टू क्या दिया है, वो दिया है माइनस का तीन और कामा सी टू क्या दिया है, तो वो दिया है माइनस का सात, यही दिया है। तो चलिए अब हम पहले समी इसका अनुपात ज्ञात कर लेते हैं। तो पहला हो जाएगा A one by A two, तो क्या दिया है तीन बाई दो, तो A one by A two का अनुपात मिला थ्री बाई टू। दूसरा दिया है B one by B two, इसका क्या हो जाएगा दो बटा माइनस तीन, दो बटा माइनस तीन, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, माइनस ऊपर लिख सकते हैं, माइनस दो बटा तीन। ठीक है फ्रेंड्स, आगे देखते हैं। अब देख लेते हैं सी वन बटा सी टू, इसका क्या दिया है, वो दिया माइनस फाइव बटा minus seven, minus five upon minus five upon minus seven, minus minus cancel, तो क्या मिलेगा फाइव बाई सेवन। तो हम ए वन, ए टू और बी वन, बी टू तथा सी वन, सी टू का अनुपात ज्ञात कर लिए। अब यहाँ से हम पता कर सकते हैं कि ये किस सूत्र पर इसका मान निर्धारित है। देखिए तीन बाई दो और माइनस टू बाई थ्री बराबर है नहीं, इसका मतलब यहाँ पर इक्वल टू not रहेगा। फिर minus two by three five by seven ये भी बराबर नहीं है। तो यहीं से हमें एक सूत्र मिल गया, A one by A two equal to not B one by B two. ये किसका सूत्र है? ये सूत्र है जब हल जो हमारा होता है अद्वितीय हल, यानी जब रेखाएं एक दूसरे को एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती हैं, उस सूत्र पर यह निर्धारित है। तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं A one by A two equal to not B one by B two. तो यहाँ से क्या हो जाएगा, इस सूत्र से लिख सकते हैं ए वन बाई ए टू अर्थात three by two equal to not minus two by three.
यही मिलेगा। तो मैंने आप लोग को बता दिया है कि जब ये अद्वितीय हल हो या अनेक हल हो तो उसके लिए संगत होता है। तो यहाँ पर आप लोग लिख दीजिएगा, अतः अतः यह संगत है, अतः यह संगत है। ठीक है फ्रेंड्स, तो पहले क्वेश्चन को हम लोग बहुत ही अच्छे तरीके से सॉल्व कर चुके हैं। तो चलिए अब सातवें क्वेश्चन का दूसरा भाग सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारा दूसरा क्वेश्चन है two x minus three y बराबर आठ और four x minus six y बराबर नाइन। तो हम यहाँ पर लिख चुके हैं। अब चलिए हम इसको इधर लेकर आते हैं और बराबर शून्य लिखते हैं। तो हो जाएगा two x minus three y minus आठ इक्वल टू शून्य और नीचे हो जाएगा four x minus six y minus nine equal to शून्य। तो यहाँ से अब हम अनुपात को ज्ञात कर लेते हैं। अतः अनुपात, तो ए वन क्या दिया है, वो दिया है दो, देख लीजिए। बी वन क्या दिया है, वो दिया है माइनस तीन, चिन्ह के साथ आप मान रखिएगा। सी वन क्या दिया है, वो दिया है माइनस आठ। A two four, B two क्या दिया है माइनस सिक्स और सी टू क्या दिया है माइनस नाइन। तो अब हम अनुपात को ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ से हो जाएगा A one by A two बराबर क्या है two by four, two by four. इसको कट करते हैं तो दो एक कम दो, दो दूना चार, तो यहाँ से मिलेगा वन बाई टू। ठीक है, आगे देखते हैं B one by B two, B one by B two क्या दिया है minus three by minus six, minus three by minus six. तो यहाँ से माइनस से माइनस कैंसिल, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, तो यहाँ से भी मिला वन बाई टू। अब सी वन का अनुपात देख लेते हैं, C one by C two, तो क्या दिया है माइनस आठ बाई माइनस नाइन, माइनस आठ by minus nine, minus minus cancel, क्या ये कट सकता है? तो नहीं फ्रेंड्स, ये नहीं कटेगा, तो ये हो जाएगा एट बाई नाइन। अब यहाँ से हम देख लेते हैं कहता है इससे कौन सा सूत्र प्राप्त होता है। देखिए A one by A two one by two, B one by B two one by two, अर्थात A one by A two बराबर है B one by B two के। यहाँ पर लिख देते हैं A one by A two बराबर है B one by B two के। अब आगे देखते हैं, और C one by C two है आठ बाई नौ, तो ये बराबर नहीं है C one by C two के, बराबर नहीं है C one by C two से। तो यहाँ लिख सकते हैं वन बाई टू बराबर है वन बाई टू और बराबर नहीं है आठ बाई नौ। तो ये किसका सूत्र है दोस्तों? तो ये जो सूत्र है ये कोई हल नहीं के लिए है, अर्थात रेखाएं जब समांतर हों तो ये सूत्र लगाया जाता है A one by A two बराबर B one by B two equal to not C one by C two. तो मैंने आप लोग को बता दिया है कि जब रेखाएं समांतर हो अथवा जिनका कोई हल ना हो तो उनके लिए यह असंगत होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग लिख दीजिएगा अतः यह, अतः यह असंगत, अतः यह असंगत है। तो दूसरा क्वेश्चन भी हमने सॉल्व कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो चलिए अब तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ लेते हैं। तो तीसरा क्वेश्चन है three by two x plus five by three y बराबर सेवन और nine x minus ten y बराबर फोर्टीन। तो आप देखकर घबराइएगा मत कि ये बटा में दिया है, हम इसको भी अभी सॉल्व कराते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, तीसरा क्वेश्चन है three x by two plus five y by three बराबर सेवन और nine x minus ten y बराबर फोर्टीन। तो ये जो दिया है ये भिन्न के जोड़ के रूप में दिया है। तो चलिए पहले हम लोग इसे समीकरण में लिख लेते हैं। तो दिया है three x by two plus five y by three बराबर सेवन। तो इसे सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा दो तिहाई छः और इसका इसमें गुणा करेंगे तो नाइन एक्स और प्लस इसका इसमें करेंगे तो टेन वाई और बराबर दिया है सेवन। यहाँ से प्राप्त हो जाएगा नौ एक्स प्लस दस वाई और बराबर छः सते बयालीस। तो इसको इधर ला देंगे तो नौ एक्स प्लस दस वाई और माइनस बयालीस इक्वल टू जीरो हो जाएगा। और दूसरा जो दिया है वो दिया है नौ एक्स माइनस दस वाई बराबर चौदह, वो दिया है नौ एक्स माइनस दस वाई बराबर चौदह, ये दिया है। तो इसको भी इधर ला देते हैं तो हो जाएगा नौ एक्स माइनस दस वाई माइनस चौदह बराबर जीरो, यही मिलेगा। तो चलिए अब हम लोग अनुपात को ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ से लिखेंगे अतः अनुपात तो ए वन क्या दिया है, वो दिया है नौ, बी वन क्या दिया है, वो दिया है दस, सी वन क्या दिया है, वो दिया है माइनस बयालीस। इसी तरह ए टू क्या दिया है, वो दिया है नौ, बी टू क्या दिया है, वो दिया है माइनस दस, और सी टू क्या दिया है, तो वो दिया है माइनस चौदह, ये दिया है। तो अब देखिए यहाँ से अब हम अनुपात निकालते हैं। तो पहले ए वन का लिख लेते हैं, तो A one by A two बराबर क्या हो जाएगा, नौ बाई नौ, नौ बाई नौ यही होगा। तो यहाँ से कट करेंगे तो ये आ जाएगा वन, अर्थात A one by A two का जो अनुपात मिला वन मिला, A one by A two का अनुपात नौ मिला। अब B one by B two का देख लेते हैं, B one by B one by B two, तो इसका क्या दिया है, B one by B two वो दिया है बी वन का दस और बी टू का माइनस दस, तो क्या दिया है बी वन का दस और बी टू का माइनस दस, तो यहाँ से क्या मिलेगा वन बाई माइनस वन यही मिलेगा। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, माइनस वन लिख सकते हैं। अब सी वन का देख लेते हैं, तो सी वन का दिया है माइनस बयालीस बाई माइनस चौदह, माइनस बयालीस बाई माइनस चौदह, माइनस बयालीस बाई माइनस चौदह, तो माइनस से माइनस कैंसिल हो जाएगा, चौदह तिया बयालीस, क्या मिलेगा, तीन मिलेगा। अब हम देख लेते हैं क्या था अनुपात हमें प्राप्त क्या हुआ। तो A one by A two का अनुपात वन था और B one by B two का था माइनस वन और C one by C two का था तीन, तो तीनों आपस में बराबर नहीं है। पहले का A one by A two का वन दिया है, A one by A two का वन दिया था और B one by B two का माइनस वन दिया था। तो क्या हो सकता है A one by A two equal to not B one by B two, लिख सकते हैं कि नहीं। यहाँ से देखिए A one by A two का अनुपात क्या दिया था, वन दिया था, और B one by B two का अनुपात क्या दिया है, माइनस वन दिया है, या वन बाई माइनस इधर लिख दीजिए one by one equal to not one by minus one, या माइनस वन हम लिख सकते हैं। हर में अगर माइनस है तो हम ऊपर लिख सकते हैं माइनस वन और माइनस वन का नीचे गुणा करके, ठीक है। तो ये वन हो गया और ये माइनस वन हो गया। क्या ये दोनों, ये तो दोनों बराबर दिख रहे हैं, तो बराबर तो इनकी संख्या है, लेकिन यहाँ पर देखिए ये ऋणात्मक है और ये धनात्मक है, तो ये बराबर नहीं हो सकते, इसलिए एक जो है equal to not minus one से। तो इसका क्या, क्या हल होगा, तो वो होगा अद्वितीय हल। तो अद्वितीय हल होता है तो वो रेखाएं एक दूसरे को प्रतिच्छेद करती हैं, और मैंने यह भी बता दिया है कि जब अद्वितीय हल होता है या अनेक हल होता है तो उनका जो समीकरण का युग्म होता है वो संगत होता है। तो यहाँ से आप लोग लिख दीजिएगा कि अतः अतः दिए गए अतः दिए गए समीकरण, अतः दिए गए समीकरण का युग्म, अतः दिए गए समीकरण का युग्म क्या होगा, संगत है। ठीक है फ्रेंड्स, अतः दिए गए समीकरण का युग्म संगत है। तो हमने तीन क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, तो चलिए चौथे क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो फ्रेंड्स हमारे सातवें नंबर का जो फोर्थ नंबर वाला क्वेश्चन है वो है five x minus three y बराबर इलेवन और minus ten x plus six y बराबर माइनस ट्वेंटी टू। तो यहाँ से हम पहले इसको पक्षांतर कर देते हैं, तो ये हो जाएगा five x minus three y और माइनस इलेवन बराबर शून्य, और ये हो जाएगा minus ten x plus six y और माइनस इधर है तो इधर आ जाएगा तो प्लस हो जाएगा, प्लस बाईस इक्वल टू शून्य। तो यहाँ से अब हम अनुपात निकाल लेते हैं, अतः अतः अनुपात, तो यहाँ से क्या हो जाएगा, ए वन बराबर क्या दिया है फाइव, बी वन बराबर क्या दिया है माइनस तीन, सी वन बराबर क्या दिया है माइनस ग्यारह, ए टू बराबर माइनस दस और बी टू बराबर क्या दिया है वो दिया है सिक्स और सी टू बराबर क्या दिया है बाईस, यही दिया है। तो यहाँ से ए वन और ए टू का अनुपात निकालेंगे तो वो हो जाएगा A one by A two बराबर क्या दिया है पाँच बटा माइनस दस, पाँच बटा माइनस दस। तो यहाँ से कट करेंगे तो पाँच एक कम पाँच, पाँच दूना दस, तो यहाँ से प्राप्त होगा एक बटा माइनस टू। तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस वन बाई टू, हर और अंश में माइनस वन का गुणा करके। अब बी वन का देख लेते हैं, तो B one by B two क्या दिया है माइनस तीन बटा सिक्स, माइनस तीन बटा सिक्स, यहाँ से कट करेंगे तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, तो यहाँ से प्राप्त हो जाएगा माइनस वन बाई टू। ठीक है फ्रेंड्स, अब सी वन का देख लेते हैं, C one by C two ये क्या दिया है, ये दिया है माइनस ग्यारह बटा बाईस, माइनस ग्यारह बटा बाईस, तो ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, ये मिलेगा। तो फ्रेंड्स यह भी हो जाएगा माइनस वन बाई दो, ये भी हो जाएगा माइनस वन। तो यहाँ से अब आपको क्या दिख रहा है, A one by A two का अनुपात minus one by two, B one by B two का अनुपात माइनस वन बाई टू और C one by C two का भी अनुपात माइनस वन बाई टू। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं A one by A two, A one by A two बराबर है B one by B two के, और ये भी बराबर है C one by C two के। यहाँ से देखिए A one by B two, A two जो है माइनस वन बाई टू है, और B one by B two भी माइनस वन बाई टू है, और C one by C two भी माइनस वन बाई टू है। तो हम लिख सकते हैं A one by A two बराबर B one by B two बराबर C one by C two. यहाँ से इस तरह लिख सकते हैं माइनस वन बाई टू बराबर है माइनस वन बाई टू और बराबर है माइनस वन बाई टू। तो अतः हमें क्या प्राप्त हुआ, ये किसका सूत्र है? तो ये सूत्र है जब रेखाएं संपाती हों अर्थात जिनका अनेक हल हो। तो अतः क्या होगा, अतः इनका जो समीकरण का युग्म होगा वो क्या होगा, तो वो होगा संगत। तो यहाँ पर लिख देंगे अतः, अतः, अतः दिए गए, अतः दिए गए समीकरण का, अतः दिए गए समीकरण का युग्म कैसा है, वो संगत है। अतः दिए गए समीकरण का युग्म संगत है। ठीक है फ्रेंड, अतः दिए गए समीकरण का युग्म संगत है। तो मैंने आप लोग को सातवें क्वेश्चन का चारों क्वेश्चन जो है सातवें का चारों जो भाग दिया था मैंने आप लोग को सॉल्व करा दिया है। तो चलिए आठवें क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इस वीडियो में हम सातवें क्वेश्चन को सॉल्व कर चुके हैं और आठवें क्वेश्चन को भी इसी वीडियो में सॉल्व करेंगे। वीडियो थोड़ी लंबी है लेकिन आप बने रहिए। तो फ्रेंड्स आठवां प्रश्न है, एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है का अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर है, बाग की विमाएं ज्ञात कीजिए। तो फ्रेंड्स ऐसे क्वेश्चन ही बोर्ड एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो इस क्वेश्चन को अच्छे से देखिएगा और समझिएगा। तो चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो इसमें पहले हमें मानना पड़ता है कि इसकी लंबाई क्या है और चौड़ाई क्या है, क्योंकि इसमें हमें पता नहीं है, यही हमें ज्ञात करना है। तो हम लिखेंगे कि माना, माना आयताकार, माना आयताकार बाग की लंबाई, माना आयताकार बाग की लंबाई यक्स है। ठीक है फ्रेंड्स, माना आयताकार बाग की लंबाई यक्स और चौड़ाई, चौड़ाई वाई है। माना आयताकार बाग की लंबाई यक्स है और चौड़ाई वाई है। तो देख लेते हैं कि प्रथम शर्तानुसार में क्या कहा गया है। प्रथम शर्तानुसार या प्रश्नानुसार लिख सकते हैं। प्रथम शर्तानुसार, तो प्रथम शर्तानुसार में कहा गया है कि बाघ की लंबाई जो है चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, यानी आयताकार बाघ की लंबाई क्या हमने माना है, यक्स, और चौड़ाई वाई। तो यहाँ जो दिया है कि बाघ की जो लंबाई है और ये चौड़ाई हो गई, बाघ की जो लंबाई है वो चौड़ाई से चार मीटर अधिक है। तो हम अगर चौड़ाई में चार मीटर जोड़ देते हैं तो ये लंबाई के बराबर हो जाएगा, क्योंकि ये जो चौड़ाई से चार मीटर अधिक था तो चौड़ाई में हम चार जोड़ दें या लंबाई में चार घटा दें, बात बरोबर है, तो ये दोनों बराबर हो जाएंगे। तो यहाँ से हम पक्षांतर कर देते हैं तो ये हो जाएगा यक्स और ये इधर आएगा तो माइनस वाई और बराबर चार। ये हमें समीकरण वन प्राप्त हुआ। ठीक है, अब देख लेते हैं कि द्वितीय शर्तानुसार में क्या कहा गया है। द्वितीय शर्तानुसार, द्वितीय शर्तानुसार, तो द्वितीय शर्तानुसार में कहा गया है कि चार मीटर अधिक है, यहां तक हो गया, का अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर है। कहा है कि जो इसका आयताकार बाघ का अर्ध परिमाप, परिपा, परिमाप नहीं, उसका अर्ध परिमाप यानी कि परिमाप का आधा, अर्ध परिमाप जो है छत्तीस मीटर है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे कि आयताकार, तो आयताकार बाघ का अर्ध परिमाप कितना दिया है, छत्तीस मीटर, छत्तीस मीटर ही दिया था। तो यहाँ पर लिखेंगे कि आयताकार, आयताकार, आयताकार बाघ का, आयताकार बाघ का अर्ध परिमाप, आयताकार बाघ का अर्ध परिमाप कितना दिया था, छत्तीस मीटर, यही दिया था आयताकार बाघ का अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर। तो यहाँ से हम बाघ का परिमाप कितना होता है, वो होता है टू कोष्टक में लंबाई और प्लस चौड़ाई, ये इसका परिमाप होता है टू कोष्टक में लंबाई और प्लस चौड़ाई। तो इसमें अगर हम दो का भाग दे देते हैं ये अर्ध परिमाप हो जाएगा और बराबर दिया है छत्तीस। अगर हम परिमाप में दो का भाग दे दें तो अर्ध परिमाप मिल जाएगा और अर्ध परिमाप दिया है छत्तीस, तो यहाँ से दो जो है दो से कैंसिल हो जाएगा। तो लंबाई क्या दिया था, लंबाई हमने यक्स माना है और प्लस चौड़ाई हमने वाई माना है, तो ये हो जाएगा छत्तीस। और ये हमने प्राप्त किया समीकरण नंबर दो। समीकरण वन दिया यक्स माइनस वाई बराबर चार और समीकरण टू दिया यक्स प्लस वाई बराबर छत्तीस। तो अब हम लिखेंगे कि समीकरण, समीकरण एक व समीकरण समीकरण एक व समीकरण दो को जोड़ने पर। अब मैं आप लोग को बताता हूँ कि समीकरण एक व समीकरण दो को आखिर जोड़, जोड़ेंगे क्यों, घटा भी घटा नहीं सकते हैं। तो समीकरण वन दिया यक्स माइनस वाई बराबर चार, यक्स माइनस वाई बराबर चार, और समीकरण दो दिया यक्स प्लस वाई बराबर छत्तीस, वाई बराबर छत्तीस। ये समीकरण वन, ये समीकरण टू। तो हम इसे क्यों जोड़े हैं? अगर हम इसको घटाते हैं तो यहाँ से चिन्ह अपरिवर्तित हो जाता है, घटाएंगे तो भी हमारा आंसर आ जाएगा। लेकिन जब दो चिन्ह विपरीत हमें दिखाई दे रहे हैं और संख्या समान है तो हमें जोड़ना ही लिख देंगे तो हो जाएगा, घटाना भी लिखेंगे तो यहाँ से ये माइनस हो गया हो जाएगा तो यक्स कैंसिल हो जाएगा और माइनस माइनस टू वाई हो जाएगा। अगर हम जोड़ने पर लिखे हैं तो ये यक्स हमें मिलेगा और वाई कैंसिल हो जाएगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप घटाना भी लिख सकते हैं अगर आप चाहते हैं। तो यहाँ से एक माइनस एक प्लस तो ये कैंसिल हो जाएगा, यक्स यक्स टू यक्स और बराबर ये जुटेगा तो चालीस हो जाएगा। तो यक्स इक्वल टू हम प्राप्त करना चाहें तो ये हो जाएगा चालीस बाई दो, तो ये कट करेंगे तो ये हमें प्राप्त हो जाएगा यक्स बराबर बीस मीटर। तो लंबाई हमें कितना मिला, बीस मीटर। तो अब चौड़ाई ज्ञात कर लेते हैं। अब हमें यक्स का मान मिल गया तो हम यक्स का मान समीकरण एक या दो किसी में रख सकते हैं। तो यहाँ से मान लीजिए कि यक्स का मान, यक्स का मान समीकरण, यक्स का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, मान लीजिए यक्स का मान समीकरण एक में, तो समीकरण एक क्या है, यक्स माइनस वाई बराबर चार, यक्स माइनस वाई बराबर चार, ये समीकरण वन दिया है। और हमारा यक्स का मान कितना हुआ मिला है, वो मिला है बीस मीटर। तो यहाँ से हमें यक्स का मान प्राप्त हुआ है बीस, तो हम लिख सकते हैं बीस माइनस वाई बराबर चार। तो इसको इधर लाते हैं और इसको उधर ले जाते हैं, तो ये हो जाएगा बीस माइनस चार बराबर वाई। तो वाई बराबर क्या मिला हमें, सोलह मीटर। तो वाई हम क्या माने थे, वो हम माने थे, यहाँ से देखिए वाई जो था हमारा चौड़ाई था और आयताकार बाग की लंबाई यक्स था। तो यक्स का मान हमें प्राप्त हुआ है बीस मीटर और वाई का मान हमें प्राप्त हुआ है सोलह मीटर। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं अतः, अतः आयताकार, अतः आयताकार बाग की लंबाई अतः आयताकार बाग की लंबाई कितना है? 20 मीटर। बाग की लंबाई 20 मीटर तथा चौड़ाई तथा चौड़ाई 16 मीटर है। ठीक है फ्रेंड्स, अतः आयताकार बाग की लंबाई 20 मीटर, जो कि मैंने आयताकार बाग की लंबाई यक्स माना था, तथा 20 मीटर तथा चौड़ाई 16 मीटर, जिसे हमने वाई माना था। तो हम लोगों ने आठवें क्वेश्चन को भी सॉल्व कर चुके हैं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई है तो वीडियो कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए तो चैनल को कर दीजिएगा सब्सक्राइब, क्योंकि हमारे चैनल पर बोर्ड एग्जाम की ऑल सब्जेक्ट की रेगुलर तैयारी कराई जाती है, जिससे आप बोर्ड एग्जाम में अच्छे नंबर ला सके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching this video. जय हिंद, जय भारत।